हलो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दीवासू राजप्रोहित और आज हम आपको बुने हुए चने के बारे में उसके फायदे और उसके लाब हम आपको बताएंगे आपने बुने हुए चने तो खाये ही होंगे अगर आप बुने हुए चनों को केवल स्वाद के लिए कभी कभी खाते हैं तो उन्हें रोजना खाना सुरू कर दीजिए बुने हुए चने खाने से सरीर को जबरदस्त स्वास्तिलाब होता है रोज सुबह खाली पेट बुने हुए चने खाने से सरी की रोग परती रोधक शम्ता मजबूत बनती हैं मजबूत इन्मटी सरी को तरह तरह की बिमारियों से लड़ने में मदद करती हैं अगर आप रोज चने खाएंगे तो इसमें आप मोशमी बिमारियों से अपना बचाओ कर सकते हैं चने में मौजूत तत्व इमनिटी बढ़ाने में मदद करते हैं यदि आप बुने होई चने खाते हैं तो इससे कहीं तरक अलाब होता हैं जैसे कि वजन कंट्रोल में रखें सुबे खाली पेट एक मुटी बुने होई चने खाने से आप अपने वजन को भी कंट्रोल में रख सकते हैं अगर आप अपने मोटापे से परिशान हैं तो सुबह सुबह नास्ते में बुने हुए चने खा सकते हैं चना खाने से पेट लंबे समय तक बरा रहता हैं जल्दी से भूक नहीं लगती इससे आप और डाइटिंग से बसते हैं और वजन कंट्रोल में रहता हैं नमर दो कब्ज से रहा दिलाएं चने कब्ज से चुटकारा दिलने दिनानी में बहुत ही फायदेमन होते हैं आप थोड़े से चने बुन लें सुबह खाली पेट इसका सेवन करें इससे कब्ज की समशिया में काफी हद तक आराम मिलता हैं कब्ज होने पर आप कुछ दिनों त सकती का दुरस्ट होना बहुत ही ज़रूरी है. पाचन कमजोर होने पर तरत्र की वीमारिया का सामना करना पड़ता हैं. अगर आप पाचन से जुड़ी समशियों को सामना कर रहे हैं, तो अपनी सुबह की डायेट में बुने हुए चने को सामिल कर सकते हैं. चना, पाचन सक निकल जाते हैं, चना, खून साब करने में मदद करता है, इस से तुचा में निकार आता है, बल्ड फूरी फाइट होता है और खून से समद्समिशाएं दूर हो जाती है पुरुसों के लिए लाब गारी, भुने हुए चने खाना पुरुषों के लिए भी लाबकारी होते हैं रोज सुभे बुने हुए चने खाने से पुरुषों से जुड़ी नीजी समिशें दूर हो जाती है बुनावा चना फाइबर प्रोटेन का खजाना है बुने चने कॉलेस्ट्रॉल डायबेटीज को एक साथ कंट्रोल करता है इसके साथ साथ बुनावा चना और भी कहीं सारे फाइद करता है जैसे की प्रोटेन का खाजाना वजन गटाने में साइक डायबेटीज के मरीजों के लिए बढ़िया आप्शन हड्यों को बनाता है मजबूत दिल को स्वस्त रेकने के में साइक है ब्लड फ्रेसर करता है कंट्रोल और कॉलेस्ट्रोल को भी कम कर देता है भूने चने प्रोटीन, फाइबर, फॉलेट, मिल्लर्ज और फेटी एसीड जिससे फौसक तत्व पाए जाते है ऐसा माना जाता है कि भूने से इसके तत्व कम नहीं होते बलकि बढ़ जाते है निमित रूप से भूने चने खाने से आपको मोटापा कम करने डाइबर्टीज, कॉलिस्ट्रोल, कंट्रोल करने और सरीर की मसल को मजबुत बनाने में भी मदद मिल सकती है भूनावा चना खाने से सरीर को कहीं लाब मिलते हैं चना खाने से सरी को प्रयाप्त मात्रा में काइब्रो कार्बो हैड्रेड, प्रोटीन, केलसियम, आईरन और विटामिन्स मिलते हैं चना खाने से वजन कंट्रोल में रहता हैं साथ ही सरी की रोग प्रतिरोध किशंपता बढ़ती हैं बुने हुए चने को रोश्टेस्ट ग्राम भी कहा जाता हैं सर्दी के मौसम में बुने हुए चने का इस्तमाल ज़्यादा किया जाता हैं बुने हुए चने को लोग स्नेक्स के रूप में शाम में खाते हैं बुने हुई चने के 7 से न केवल सिर्फ वजन कम होता है बलकि इसके कहीं अत्रिक्त फायदे मिलते हैं देखने को मिलता है बुने हुई चने के आउटलर सेल्स में अच्छी मात्रा में फाइबर और रोटीन पाया जाता है इसके लुम्ए समय समय तक पेड़ बरह हुआ मैसूस एता है फायवर होने के कारण इससे पचने में ज्यादा समय लगता है इसलिए जल्दी भोग भी नहीं लगती, बुने हुए चने में केलोरी भी बहुत कम होती हैं, इसलिए वजन कम करने में बुने हुए चने की सला दी जाती हैं, लेकिन बुने हुए चने के और भी जबरदाए और यदि आप पीगलिया जैसी गंबीर बिमारी से गरशित हैं, तो आप बुने हुए चले चने खाईए जिससे आपको कहीं रहात मिलेगी, पीलिया जैसी बीमारी से मुक्ति मिल जाएगी, बुनावा चला शरीर में एनरजी परदान करता है, शरीर को रोक प्रतिरोदक सम्ता से बढ़ाता है, तो दोस्तों, आप समझी गई होंगे कि बुने हुए चने खाने से कितने लाब हैं, कितने फाइदा है इससे, तो आप बुने हुए चने खाईए और अपने सहीर से बीमारी को दूर बगएए, फिर बिलेंगे अगले वीडियो के साथ,